लोग बोलते हैं कि बीटेक करके गोल गप्पे बेच रही है या फिर ये लड़की का काम नहीं है तो अगले 70-80 सालों में तो ये इस ठेले से अपनी फीस का पैसा कमपंसेट करी देंगे हलो दोस्तों मेरे नाम भी शेक और आपका स्वागत है मेरे चैनल अभी क्रियेट्स पर और आज हमें काफी एक इंटरस्टिंग टॉपिक पर बात करेंगे ये आप देख रहे होंगे हमारे देश में काफी तेची से एक ट्रेंड चल रहा है जितने भी आज के छोटे स्टार् करेंगे और एक्च्वल में इनके बारे में भी नहीं इनके नाम के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी चैनल पे न्यूंँ है प्लीज एक बाज़ा की चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए कि क्यों ऐसा हो रहा है कि जितने भी आज ची चोटे स्टार्ट ऐसार्ट होते हैं वो जाहोज़र प्रैफरेंस दे रहे हैं कि अपने स्टार्ट अपक की अपने स्टार-ट अटन डेकर कि हैं और चीज तो स्बसे पहले मेशा जो सबसे पहलेना Ta वो आता है कि बेरुजगारी अच्छी क्वालिफिकेशन होने के बाद भी देश में कई बार हमें अच्छा रुजगार ने मिल पाता है इसके कारण चोटी लागत में हम कोई भी एक चोटा बिजनस स्टार्ट कर देते हैं और दूसरा रिजन हो सकता है कि वो जोब को करना ही चाहता हूँ वो अपना बिजनस स्टार्ट करना चाहता है अपने बिजनस को आगे बढ़ाना चाहता है फिर बाद में तो दूसरा रिजन यह हो सकता है तो बात करेंगे अगर एक स्टार्ट अप स्टार्ट होता है तो उसका में फैदा होगा हमारी कोनमी को और इसके लोगों को अगर वह स्टार्टप आगे जाके बड़ा होता है तो उससे नहीं नहीं रुज़गार पैदा हो सकते हैं तो क्योंकि उसको कांग करने के लिए लोगों की जूरत होगी तो रेक्टली और इंडरेक्टली वहाँ पर रुज़गार मिलेगा लोगों को पर में बात यह स्टार्ट अप स्टार्ट ऑप रएए इनका नेम जो है एज्यूकेशन यहां किसी क्वैलिफिकेशन के उपर रखने का कारण क्या है तो सबसे पहले में कारण तो आए इसका कि ट्रेंड के आज के टायम पर एक ट्रेंड बन गया है मिए चाहएवाले के बाद से एक ट् तूब कोई ऑपनी नाम पर नाम रख सकता है तो अगर वह ऑपने नाम पे रखना चाई मान लिए किसी का नाम सोनू है तो वो सोनू चाय वाला नाम रख सकता है या फिर अगर कोई अपना सिटी पर चाहे तो एक मान लिए लहूर है लहूरी चाय वाला नाम रख सकता है तो इसके लावा ऐसे कही जरीए है जिसे वो नाम रख सकता है तो ऐसे कही जरीए है कि वो ना करेंगे चीज हमारे यहां पे स्टार्ट कैसे हुई है और यह ट्रेंड चला कैसे है इंडिया में तो यह स्टार्ट होती है जब एंट्री होती है मार्किट में अब जो एंप चाय वाला है इसके फाउंटर का नाम है प्रफुल ब्लोरे और यह स्टैबिलिश होई थी 2017 में और काफी लोगों को यह रुजगार भी दे रहे हैं और इसके लावा काफी ब्रूरत कर रहे हैं इसके लावा सो से ज्यादा इनके आउटलर टैक उतके और सो से ज्यादा इनके साथ पार्टनर्स जुड़े हुए हैं जो इनके साथ में बिजनेस कर रहे हैं अब यहाँ पर यहां पर MBA की फुल फोर्म क्या है जैसे कि आपको पता है की फुल फोर्म होती है Master of Business Administration बट यहां पर MBA की फुल फोर्म कुछ और है इन्होंने जो अपने शोप का नाम यह स्टॉल का नाम जो रखा है MBA चायवाला इन्होंने नाम रखा अपने उपर यानि Mr. Billore एमदाबाद चा लिए यह और काफिजने लोगयों वूती लेकिता क्या आज के तायम पे आप यहां का की बीटक का की एक पा पूरी वाली की यह फोल नगर जनकपूरीटिल्ली से तो हाल में यह मैंनम बी काफी जादा वाइरल हो रही है और काफी अच्छा इस भी कर रिया क्या लिज्वरी बीटेक करके गोलगपे बेच लिया या फिर यह लड़की का काम नहीं है तो क्या यह ऐसे नाम के स्टार्ट अप खोलने सही है या गलत है उसमें आपका भी उपीनियन रहेगा आप एक बार जुरूर पणा उपीनियन देना कोमेट बुक्स में और यहां पर दो तरह के लोग अपी बड़ी है M.B.H.I. वाला की और इसके लावा दूसरे कैटेगरी के लोग यह भी होगे कि अगर तो माल लीजे हम यह ऐसे स्टार्ट अप स्टार्ट कर रहे हैं एक टी स्टॉल या कोई गोलगपे का स्टॉल लगा रहे हैं तो उसमें तो कोई ऐसे बड़ी डिगरी क लगाने के बाद यह बनी है पानिपूरी वाली अपने पैशन से अगर मेरी कैलिकुलेशन एकदम सटीक है तो अगले सकतर असी सालों में तो यह इस ठेले से अपनी फीस का पैसा कंपंसेट करी देंगे आपका क्यों पीन है आप एक बार जुरूर अपना कमेंट बोक्स में जुरूर बताना यहां पर मेरा ऐसा कोई भी मोटिव नहीं है किसी को भी ऐसे टार्गेट करने का अच्छी बात है यह स्टार्ट अप स्टार्ट हो रहे हैं बट क्या ऐसे किसी क्वालिफिकेशन या कि आपके को इसी डिग्री को एसे रिप्रेजंट करना या उसका नाम लगाना क्योंकि इसे एक मेरा जो पीन न है इससे आपको वह लगता हो कि यह आसे डिग्री का नाम यूज़ वर्यूज करने से एक बैट इंपक्स जा रहा है हमारे समाज में कि जैसे कि कोई बच्चा है एक student है वो अपना CA कर लेता है उसके बाद हो जाके कोई गौल गप्पे बेच रहा है तो उसको लागपूर पर अपनी डिगरी पर लगाने कि क्या जूरती हो तो गौल गप्पे क्योंकि वह ऐसे भी बेच सकता था या पानी पूरी तो उसके उपर लागपूर पर लगाने कि पर लगाने कि मैं किसी पहुंचानानी चाहता है या किसी को मेरी बात को किसी का भी तरह का पूरा लगाओ तो मेरी तरफ से बहुत ही बहुत सोरी है आप सभी को दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजगा और बेल आइकन दबाना मत बूलना था कि मैं जब भी अपने नहीं व्यूडब लोड करता हूं तो आपको उसकान अडिफिकिशन मिल सके I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, thank you so much